हेलो जी, नमस्कार, केम छो, राम राम साहब, सत श्री अकाल। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे अपने यूट्यूब चैनल train life में। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल train life को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे यूट्यूब चैनल train life को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के बारे में आपको सबसे पहले पता चल सके। तो शुरू करते हैं हमारे आज के इस वीडियो को बिना देर किए। तो बात करते हैं आज की फर्स्ट ट्रेन इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, गाड़ी संख्या बाईस एक सौ पिचहत्तर नागपुर जयपुर रेल सेवा जो दिनांक अट्ठाईस बारह दो हज़ार तेईस वह चार एक दो हज़ार चौबीस को रद्द रहने वाली है। फिर बात करें नेक्स्ट ट्रेन के बारे में, गाड़ी संख्या बाईस एक सौ छिहत्तर जयपुर नागपुर रेल सेवा जो दिनांक उनतीस बारह दो हज़ार तेईस वह पाँच एक दो हज़ार तेईस को रद्द रहने वाली है। फिर बात की जाए नेक्स्ट ट्रेन के बारे में, गाड़ी संख्या जीरो इकहत्तर पंद्रह हैदराबाद जयपुर स्पेशल रेल सेवा जो दिनांक उनतीस बारह दो हज़ार तेईस को रद्द रहने वाली है। फिर बात करें नेक्स्ट ट्रेन के बारे में, जीरो सात एक सौ सोलह जयपुर हैदराबाद स्पेशल रेल सेवा जो दिनांक इकतीस बारह दो हज़ार तेईस को रद्द रहने वाली है। फिर बात करें नेक्स्ट ट्रेन के बारे में, गाड़ी संख्या जीरो चार सात सौ पंद्रह बीकानेर साईनगर शिरडी, गाड़ी संख्या जीरो सैंतालीस सोलह साईनगर शिरडी बीकानेर रेल सेवा जो तीस बारह दो हज़ार तेईस व इकतीस बारह दो हज़ार तेईस को कम्प्लीटली रद्द रहने वाली है अपने प्रारंभिक स्टेशन से ही। फिर बात करें नेक्स्ट ट्रेन के बारे में, गाड़ी संख्या जीरो सत्तानवे पंद्रह हिसार तिरुपति, गाड़ी संख्या इस जीरो सत्तानवे सोलह तिरुपति हिसार रेल सेवा जो तीस बारह दो हज़ार तेईस को रद्द रहने वाली है। और बात की जाए तिरुपति हिसार रेल सेवा की तो दो एक दो हज़ार चौबीस को रद्द रहने वाली है। फिर बात करें नेक्स्ट ट्रेन के बारे में, तो जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, तो गाड़ी संख्या जीरो सैंतालीस जीरो तीन भटिंडा जयपुर रेल सेवा जो दिनांक इकतीस बारह दो हज़ार तेईस को भटिंडा से प्रस्थान करेगी और यह रेल सेवा अपने निर्धारित मार्ग वाया सादलपुर loharu सीकर के स्थान पर परिवर्तित मार्ग सादलपुर चूरू होकर सीकर होकर संचालित की जाएगी। फिर बात की जाए नेक्स्ट गाड़ी के बारे में, गाड़ी संख्या जीरो सैंतालीस जीरो छः जयपुर श्रीगंगानगर रेल सेवा जो दिनांक इकतीस बारह दो हज़ार तेईस को जयपुर से प्रस्थान करेगी और यह रेल सेवा निर्धारित मार्ग सीकर loharu सादलपुर के स्थान पर परिवर्तित मार्ग सीकर चूरू सादलपुर होकर संचालित की जाएगी। तो बस इतना ही आज के इस वीडियो के अंदर, मिलते हैं नेक्स्ट एक और वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।